हळलो दोस्तों। आजकी वीडियो के अंदर कोई आध्टि हेडमेडी नहीं है। हमारी कोई ब्यूटि से रिलेक्टेड रेमेडी के अंदर मैं बताऊंगी, तो आफी तरीके से आप घर पर काड़ा ile में इसकी जो रेमेडी है तो आपको इसके पहले आपको एक बरतन लेना है विडें है और द्वाइच अबड़रियों को से पहले है तो आपको बहुते हैं इसको आपको आपको अशय वहां कि एक अधीन रखना है सबसे पहले आप क्या करेंगे इसके अंदर आपने चार ग्लास पानी डालना है यह हो जाएगा आपका एक लिटर के करीब यह आपने चार लिटर पानी डालना है इसमें ऐसे चार लिटर पानी हो गया है और इसके बाद जो हमारी पहली चीज है वो है हमारा गुड़ गुड़ आपने इतना फीस यह दो पीस लेने हैं और इस तरह के से आपने इसमें डाउ देने हैं और इसके बाद दोस्तों जो हमारी चीज है वो है हमारी हल्दी, हल्दी हमने वो नोर्मल वाली जो हल्दी होती है, हमने वो जो लेने सूखी हल्दी होती है, गाट जिसको हम बोलते हैं, यह इतनी है, आप इसको जाय तो डारेक डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको पीस के भी मैंने इसको पीस लिया है, पीसिस में पूरी एक गार को और इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़े हैं, उनको भी मैंने इसमें डाव दिया है, इसके बाद जो हमारी अगली चीज है काड़े के लिए वो है, हमारे तुलसी के पत्ते, यह आपने डाल लेने हैं, चार पांच अगर आपके घर में तुलसी का प्लांट है, तो अच्छी बात है, नहीं तो आप मार्केट से भी तुलसी पाउडर ले सकते हैं, और इसके बाद जो हमारी अगली चीज है, हमारी अधरक को भी आपने थोड़ा पीस लेना है, यह पेस आपको एक चमच लेना है, और इस तर चाल लोंग लेनी है, और चाल आपको काली मिर्च लेनी है, उनका जो पेस्ट बनेगा, वो इतना बनेगा, इस तरीके से, और आपने इसमें इसको डाल लेना है, इसके बाद आपने क्या करना है, हलकी ही आच पर इसको पकाना है, यह आपको हलकी आच में 10 मिनट तक पकाना या आपने इतना पकाना है कि जो हमारा गुड है वो अच्छे से इसमें मेल्ट हो जाए तो इस तरीके से जो आपका काड़ा है वो बनकर तयार हो जाएगा फिर आपने क्या करना है इस काड़े को एक चम्माच सुबह पीना है एक चम्माच श्रामको पीना है खाना खाने के ब यह आपका तिन से चार दिन चल जाएगा चार लोगों के लिए सिर्फ एक चमची पीना है आप इसको क्या करेंगे इसको बनने के बाद आप छान कर फ्रिज में रख देंगे किसी बरतन में स्टोर करके और आपको जब भी इसको पीना है आप इसको हलका गुंगुना करेंगे और इसको पीलेंगे फिर आपको क्या करना है गैस को बंद कर देना है तो गाइस जो हमारा काड़ा है वो बनकर इस तरीके से हो जाएगा दस मिनट पकने के बाद आप देख रहे हैं इसको मैंने गैस से उतार लेना है फिर मैं बताती हूं आगे आप लोगने क्या करना है त तो आपको इसको बनाने के बाद इसको इस तरीके से चलने से किसी दूसरे बर्तन में छाल दोना है इस तरीके से इस तरीके से चलना और जो यह हमारा काड़ा है बन कर तियार हो गया है झाल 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 झाल